Hello everyone, welcome to VIDYANJALI IAS। आज हम क्लास नंबर 15 को स्टार्ट करेंगे। इससे पहले 14 पार्ट्स हम कवर कर चुके हैं और जो पार्ट्स बाकी आप में से किसी ने नहीं देखे हैं तो उनको आप कवर कर लें और अपना जो है टेस्ट भी अटेम्प्ट कर लें, प्रैक्टिस टेस्ट या मॉक टेस्ट। टेलीग्राम चैनल पर जाकर के जब आप, आप वहाँ पे VIDYANJALI IAS सर्च करेंगे तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा और सारे के सारे टेस्ट वहाँ पर आपको मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, टाइम तो वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं है, हम सीधा स्टार्ट करते हैं, बाकी फालतू की कोई चीज़ है नहीं हमारे पास में। जिन लोगों को एक्चुअल में एग्ज़ाम निकालना है दोस्तों, मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपको यहां से बहुत सारे क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। आइए स्टार्ट करते हैं QUESTION NUMBER 71 से। Which of the following states has got first of its kind state level bird atlas? Means पक्षियों से रिलेटेड एटलस, वो भी किस स्तर पर? राज्य के स्तर पर। ठीक है, भारत का तो अपना जो है एटलस है ही, उसमें बर्ड्स की लिस्ट वगैरह है, लेकिन स्टेट ने अपनी खुद की एक लिस्ट निकाल दी है और वो कौन है? केरला। केरला ने अपने यहाँ पर एक पक्षियों का एटलस बनाया है जिसमें ज़्यादातर जो केरला की जो बर्ड्स हैं उसमें उनके नाम, उनकी डिटेल वगैरह लिखी हुई है। तो ये इसका आंसर क्या हो गया? केरला। आइए अब जान लेते हैं थोड़ी सी कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें कि केरला बर्ड का जो एटलस है वो भारत में अपनी तरह का पहला है ये, ठीक है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। ठीक है, और इसमें विश्वसनीय और आधारभूत डेटा है, मीन्स ऑथेंटिक डेटा है कि बाकी अब जो बुक्स वगैरह कहीं कोई भी लिखेंगे ना, वो सब उसको वहीं से लेंगे। केरला से रिलेटेड अगर बर्ड से रिलेटेड कोई बुक लिखेंगे तो वहीं से लिखेंगे। जैसे हम लोग जब भी कोई वीडियो बनाते हैं या कहीं से डेटा लेकर के आते हैं तो हम लोग भी कहाँ से देखते हैं? गवर्नमेंट की साइट्स को देखते हैं स्कीम वगैरह के लिए, तो वहाँ से ऑथेंटिक डेटा मिलता है। आइए अब जानते हैं कुछ एक्स्ट्रा डिटेल्स। देखो, केरला से रिलेटेड हमेशा क्वेश्चंस आते रहे हैं, ठीक है, क्योंकि काफ़ी वहाँ पर जो है <clears throat> वन वगैरह हैं बहुत सारे और बहुत सारे नेशनल पार्क्स हैं, टाइगर रिजर्व्स वगैरह हैं, तो इनको एक बार हम देख लेते हैं। जो इम्पोर्टेंट है मैं आपको बता दूंगा कि बार बार यहीं से क्वेश्चन आते हैं। देखो, वेनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर है? ये भी केरला में है, ध्यान रखिएगा। साइलेंट वैली नेशनल पार्क ये भी कहाँ पर है? केरला में, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, मैं इन सबको बता रहा हूँ आपको, यहीं से क्वेश्चन आते हैं। एक है आपका पेराम्बिकुलम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और एक है आपका इराविकुलम, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और एक हो गई आपकी चिन्नार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, और ये देखो बहुत बहुत पॉपुलर है अनाईमुदी, अनाईमुदी सेला नेशनल पार्क, ये बहुत पॉपुलर है। और एक है फिर आपका ये आपका मत्थिकेटन, ठीक है, मत्थिकेटन सोला नेशनल पार्क, ये भी बहुत पॉपुलर है। और एक है फिर आपकी इडुक्की, इडुक्की यहाँ का एक जिला भी है शायद, और वो है वहाँ पर भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। एक है फिर इनका पेरियार, ठीक है, पेरियार तो एक संत थे, एक लीडर थे, उनके नाम पर है ये। अब आते हैं इस साइड में देख लेते हैं ज़रा। देखो, इनकी एक पॉपुलर है मालाबार वाइल्ड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये बहुत पॉपुलर है।
सॉरी, और देखिए और कौन सी पॉपुलर है, एक आपके लिए पॉपुलर है, कहाँ गई आपकी ये, हाँ ये रही बेमनाद, ठीक है, ये बहुत पॉपुलर है बेमनाद, यहाँ पर एक झील भी है, ठीक है। और एक है फिर आपकी सष्ठम कोटा, ये भी बहुत पॉपुलर है। और एक अष्टमुदी है, ये बहुत पॉपुलर है। एक नैयार है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये भी बहुत पॉपुलर है। इनको आप क्या करें, दो चार बार लिखें इनको, ठीक है। बार बार जब इनको लिखेंगे तो आपके मन में याद हो जाएंगे और जब वहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आएगा तो आप उसको देख करके बड़ी आसानी से सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। तो इनको आप याद रख लीजिएगा। इस वाले के केरला में हमने बता दिए हैं, बाकी अब और धीरे धीरे करके जहाँ भी चीज़ें रिपीट होंगी सब आपको हम याद करवाते जाएंगे। तो देख लो एक बार इसको, मीन्स वीडियो को आप रीप्ले कर लेना और फिर सुन लेना। देखो वायनाड हो गया, साइलेंट वैली हो गया, पेराम्बिकुलम हो गया, एराबिकुलम हो गया, चिन्नार हो गया, अनाईमुदी हो गया, मथे जो है मैथिकेटन हो गया, और आपका पेरियार हो गया, इधर नैयर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गई, अष्टमुदी हो गई, सस्टम कोटा हो गया, बैमनाद हो गया और मालाबार हो गया। ये हमेशा से पूछे जाते रहे हैं, चाहे वो आपका स्टेट पीसीएस हो, यूपीएससी हो, ssc हो, सब जगह पर यहीं से क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number 72, identify the correct statement about inertia. जड़त्व के बारे में सही कथन पहचानना है हमको। अब जड़त्व तो आपको पता होगा, इसको हम समझाएंगे अभी, तो पहले क्वेश्चन देख लेते हैं इसका आंसर क्या है। देखो, ग्रेटर द मास और ग्रेटर द इनर्शिया, तो जिस वस्तु का मास जितना ज़्यादा होगा, ठीक है, उसका इनर्शिया भी उतना ही अधिक होगा। जिस वस्तु का द्रव्यमान जितना ज़्यादा होगा उसका जड़त्व भी उतना ही अधिक होगा। अब कैसे इसको बारे में हम थोड़ा सा डिटेल जान लेते हैं कि अगर इसमें से कहीं और अगर क्वेश्चन बनता है तो। देखो मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे बता दूं कि क्वेश्चन बनाने की जो टेक्निक्स होती है, जो एग्जाम्स में बनाते हैं, क्योंकि हम भी बनाते हैं कई सारे जो है इंस्टीट्यूट्स के लिए क्वेश्चन हम भी बनाते हैं, ठीक है। क्या करेंगे, जैसे मान लो ssc क्या करेगी या यूपीएससी क्या करेगी कि इस बार इसको यहाँ से बना दिया तो नेक्स्ट टाइम हो सकता है किसी इस ऑप्शन में से क्वेश्चन बना दे, नेक्स्ट टाइम फिर और किसी ऑप्शन में से क्वेश्चन बना दे, तो ऑप्शंस में से ही क्वेश्चंस बनते रहते हैं, ठीक है। चलिए, greater the mass greater the inertia, तो लॉ ऑफ इनर्शिया को और क्या कहा जाता है, इसको कहा जाता है न्यूटन्स फर्स्ट लॉ, न्यूटन का पहला नियम इसको कहा जाता है। वो क्या कह रहा है कि यदि कोई वस्तु एक जगह पर अपनी जगह रखी हुई है तो हमेशा अपनी जगह रखी रहेगी जब तक कि कोई दूसरा फोर्स उस पर लगा करके उस वस्तु को दूसरी जगह नहीं हटाएंगे। प्लस यदि कोई वस्तु, कोई ऑब्जेक्ट, ठीक है, वो घूम रही है, ठीक है, वो गति कर रही है, मोशन कर रही है, तो वो मोशन करती ही रहेगी, करती ही रहेगी, कब तक, जब तक कि उसको कोई बाहर से आकर के रोकेगा नहीं।
जैसे मान लीजिए कोई कार है, ठीक है, ए नाम की कोई कार है, वो आगे चली जा रही है तो वो चलती ही रहेगी कब तक, जब तक कि कोई उसे रोकेगा नहीं। तो आप सोच रहे होंगे क्यों, कौन रोकता है, वो तो अपने आप रुक जाती है अगर उसका इंजन ब्रेक, अगर हम उसको एक्सेलरेटर नहीं लगाएं, इंजन को बंद कर दें तो देखो उसको कौन रो रहा है, रोक रहा है, उसको रोक रहा है उसका फ्रिक्शन, ठीक है। फ्रिक्शन जो गाड़ी के टायर के बीच में और रोड के बीच में जो लग रहा है वो उसको रोक रहा है। तो इसीलिए यहाँ पर न्यूटन कहते हैं कि कोई भी वस्तु अपने मोशन में रहेगी या अपनी रेस्ट पोजीशन में रहेगी यदि उसको बाहर से कोई बल लगा करके नहीं रोकेगा या उसको नहीं चलाएगा, ठीक है। तो एन ऑब्जेक्ट और अच्छा, अब दूसरी बात, जिन वस्तुओं का मास ज़्यादा होता है उनमें इनर्शिया भी ज़्यादा ही होता है। जैसे आप देख लीजिए कि एक छोटी सी साइकिल देख लीजिए आप, ठीक है, बाईसाइकिल जो है वो अगर चली जा रही है और काफ़ी स्पीड में है और जा कर के वो किसी दीवार से टकरा जाए, ठीक है, तो वो दीवार से टकरा करके वापस हो जाएगी, गिर जाएगी। यहीं पर आप सोचिए, अब एक बड़ा सा ट्रक आ रहा है 50 की स्पीड से और वो उसी दीवार में जा कर के हिट कर दे तो क्या करेगा, दीवार टूट जाएगी। प्लस दूसरी बात कि जैसे कई बार आपने देखा होगा, हमने तो देखा है कि गांव में ट्रैक्टर होता है ना, ट्रैक्टर, उस ट्रैक्टर के पीछे जो ट्रॉली लगी रहती है, अगर उसमें बहुत ज़्यादा लोड होता है और ट्रैक्टर काफ़ी तेज़ी से जा रहा है और उसको अगर ब्रेक लगाने पड़ जाते हैं तो वो ट्रैक्टर को आगे धकेलती हुई चली जाती है, ट्रैक्टर से उसको रोक नहीं पाता है। क्यों? क्योंकि में बहुत ज़्यादा उसका क्या हो जाता है, मास बहुत ज़्यादा हो जाता है, उसमें जब जो है बहुत ज़्यादा बड़ी चीज़ होती है, तो इसलिए उनको रोकना और चलाना काफ़ी मुश्किल वाला काम होता है, आसानी से नहीं चलते। मीन्स आपको ट्रक, ट्रक जो है, ट्रक को अगर आपको धक्का देना है तो आप अकेले शायद उसको नहीं हिला पाएंगे, लेकिन वहीं इस बाईसाइकिल को आप हिला पाएंगे क्योंकि बाईसाइकिल का जो मास है वो कम है लेकिन ट्रक का मास ज़्यादा है, ठीक है। तो बाकी सारे ऑप्शंस थे वो इनवैलिड थे, तो अब आप समझ गए होंगे। आते हैं क्वेश्चन नंबर 73 पर कि द अनंतराज सागर टैंक, जो अनंतराज सागर नाम का जो, जो है तालाब था, ये किसने बनवाया था? देखो अभी आपको पता होगा कि आज़ादी का अमृत महोत्सव जो चल रहा है तो उसमें पूरे भारत में अमृत सरोवर बनवाए जा रहे हैं, ठीक है, अमृत सरोवर या जो पुराने सरोवर थे, तालाब थे, उनको जो है रिन्यू किया जा रहा है, उनको रेजुविनेट किया जा रहा है, ठीक है। तो ऐसे इसलिए ये क्वेश्चन जो है हाईलाइट में रहा। तो अनंत रागर, अनंत सागर जो है, सॉरी अनंत राज सागर जो टैंक है, इसको किसने बनवाया था? देखो ये विजयनगर एम्पायर जो हुआ करता था उसके राजाओं ने इसको बनवाया था, ठीक है, क्योंकि उस समय सिंचाई विचाई के लिए आज की तरह समर या ट्यूबवेल वगैरह तो नहीं होते थे, तो इन्होंने इसको बनवाया था। अब बाकी जो ऑप्शंस थे थोड़ा सा इनके बारे में जान लेते हैं कि भाई पाल ये किस लिए पॉपुलर थे, मराठा चोल, इनके बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं। देखो इम्पीरियल जो विजयनगर एम्पायर था, उन्होंने जो है ये मालदेवी रज निदर जो है रिवर पर, कौन सी नदी है ये, मालदेवी, इस नदी पर इन्होंने अच्छा खासा मिट्टी का एक बांध बनवाया था उस समय, ठीक है, सीमेंट वीमेंट का तो नहीं था, मिट्टी का इन्होंने बांध बनवाया था क्योंकि वहाँ की सिंचाई वगैरह की समस्या है वो सॉल्व हो सके। जो मराठा थे वो किले विले टाइप के पत्थरों से बना हुआ काम उनके लिए पॉपुलर थे। और मराठाओं ने एक दीवार बनवाई थी जिसका नाम क्या था, वॉल ऑफ ट्रॉय, ठीक है। ये ऐसे समझ लो, इसको कहा जाता था कि ट्रॉय ऑफ द ईस्ट. काफ़ी बड़ी मोटी तगड़ी दीवार थी। यदि आप कभी चित्तौड़ गए हों, ठीक है, चित्तौड़ में जाकर के देखिएगा, मैं गया हूँ वहाँ पे, चित्तौड़ में हम देखते हैं तो इतनी मोटी मोटी दीवार है कि आप उस पर जो है कार चला करके ले जाइए दीवार के ऊपर से, और फिर भी रास्ते में क्या मिलेगी आपको, जगह मिलेगी साइड में, ठीक है। तो इतनी बड़ी मोटी दीवार थी किले की रक्षा के लिए। अब मैं आपसे पूछूंगा कि ये वॉल ऑफ ट्रॉय कहाँ है, ज़रा सर्च करके बताइएगा मेरे को, ठीक है। हालांकि ऐसे ही नाम अलग-अलग हो सकते हैं। ऐसी दीवार एक चीन में बनाई थी, चीन की दीवार भी तो है। चलिए, पाल जो शासक थे वो हमेशा टेराकोटा मिट्टी की मूर्तियाँ, स्कल्पचर और जो है बहुत सारी कलाकारी, पेंटिंग वगैरह के लिए जाने जाते हैं, पाल डायनेस्टी, ठीक है। इसको किसने स्थापित किया था, गोपाल नाम का जो शासक था उसने पाल वंश की नींव रखी थी। चोल डायनेस्टी, चोल डायनेस्टी से रिलेटेड हमेशा क्वेश्चंस आते रहे। एक क्वेश्चन क्या है, बृहदेश्वर टेम्पल का, ये पहले भी रिपीट हुआ है, ठीक है। ज़्यादा डिटेल के लिए तो आप पिछले वाले वीडियोस में आपको मिल जाएगा, हम डाल देंगे उसका लिंक। और तंजौर के गार्डन, तंजौर का टेम्पल और बृहदेश्वर का टेम्पल, इसको कहा जाता है तंजौर के टेम्पल के लिए, ठीक है। हालांकि गार्डन वगैरह भी है, लेकिन लेकिन यहाँ मेन जो हमारा फोकस है वो है इसका बृहदेश्वर का टेम्पल, ये उसी के लिए जो है पॉपुलर है। अब आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ कि बृहदेश्वर का टेम्पल ये कौन से भगवान को समर्पित है, जरा बताइए, कौन से गॉड के लिए समर्पित है? और जिस गॉड के लिए समय ये जो समर्पित है ये मंदिर, इसका एक नाम और है इस मंदिर का, और उसी नाम, उसका नाम है राज राजेश्वर टेम्पल। राज राजेश्वर टेम्पल, ये आगरा में भी इसी नाम से एक मंदिर है, ठीक है। तो आगरा वाले इसको भाई देख लीजिएगा कहाँ पर है आपके यहाँ, मैंने देखा है उस मंदिर को। 74 क्वेश्चन नंबर पर आते हैं। Who among the following choreographers कौन था जिसको 3 बार क्या मिला है, नेशनल अवार्ड मिला था उसको, ठीक है, फिल्म वगैरह में कोरियोग्राफी के लिए। तो ये थी भाई आपकी सरोज, क्या नाम है इसका, सरोज खान। ये मर गई थी दो, मतलब सॉरी इनकी डेथ हो गई थी जो है 2020 में, तो इसीलिए इन इनसे रिलेटेड 2022 में क्या आ गया, क्वेश्चन आ गया। इन्होंने जो है देवदास जो मूवी आपने देखी होगी है ना, संजय लीला भंसाली की, तो उसमें भी इन्होंने डांस वगैरह पर जो है काम किया था। ये डांस की ट्रेनिंग देती थी कि भाई इसमें कैसे मूव करोगे, हाथ को किधर घुमाओगे, पैर को किधर ले जाओगे, एक दो तीन फिर ऐसे करके। तो ये डांस वाला सिखा, डोला रे डोला जो गाना है, ये इश्क ये इश्क हाय है ना, ये ऐसे गानों पर इन्होंने क्या की थी, कोरियोग्राफी की थी। अब इसमें आपको सरोज खान को बहुत ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि 2020 में इनकी डेथ हो चुकी, तो अब इनसे क्वेश्चन आने का कोई चांस नहीं है। ठीक है, अब कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट जान लेते हैं जिससे ये जो अभी आपको मैं बता रहा हूँ 2023 के एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आने के मुझको 98% या 99% चांसेस लग रहे हैं कि यहाँ से क्वेश्चन आएगा। देखो सिक्सटी एट्थ इस बार का जो फिल्म फेस्टिवल का जो अवार्ड है, हुंडई फिल्म फेयर अवार्ड, ये दिए गए हैं। कौन सा नंबर है ये, सिक्सटी एट्थ, कई बार नंबर पूछ लेता है। और इसको किसने किया है, जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में इसको ऑर्गेनाइज किया गया था और हुआ कहाँ पर, मुंबई। तो ये तो याद रखिएगा, मोस्टली या तो ये मुंबई में होता है या गोवा में होता है। ठीक है, अब आते हैं, और इस बार की खास बात ये रही कि जो सलमान खान है इस बार उन्होंने इसको होस्ट किया था। मोस्टली सलमान खान ऐसा होस्ट वोस्ट करते नहीं है, ऐसे किसी इवेंट को आपने देखा नहीं होगा कि वो होस्ट करते हों। ठीक है, ये जो फिल्म फेयर अवार्ड्स होते हैं इसमें एक ब्लैक लेडी की टॉप वो मिलती है ट्रॉफी। ठीक है, और इस बार जो ये ट्रॉफी मिली है वो गंगूबाई काठियावाड़ी इस फिल्म को मिली है। अब आपको ये लेडी कहाँ से लग रही है भाई, मुझे तो नहीं लग रही, लग रहा है हाथ टेढ़ा मेढ़ा करके या कोई सांप वाँप सा खड़ा हुआ है। अब आप बताइए इसमें ये लेडी कहाँ से लग रही है भाई आपको। ठीक है, ये मान लीजिए, ठीक है, यहाँ तक हम मान सकते हैं कि ठीक है ठोका इंसान जैसा आदमी, लेकिन ये कहाँ से एकदम टेढ़ा मेढ़ा कर दिया। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, 75 नंबर क्वेश्चन है इस समय। तो what form of is the energy derived from the food. Energy जो फूड से डेराइव्ड होती है जिस फॉर्म में, that we eat is stored in our body. हमारी बॉडी में किस फॉर्म में वो जो है जो है स्टोर होती है, तो वो स्टोर होती है दोस्तों ग्लाइकोजन की फॉर्म में। ठीक है, अब जान लेते हैं इन सब के बारे में थोड़ा थोड़ा सा जो है डिटेल्स। देखो इसको आप समझ ही गए होंगे कि जब हम खाना खाते हैं, ठीक है, तो खाना ऐसा तो है नहीं कि रोटी की फॉर्म में रखा रहेगा। ठीक है, वो क्या होगा, पेट में उसको डाइजेशन होगा, डाइजेशन उस खाने में से जो इम्पोर्टेंट न्यूट्रिएंट्स हैं वो निकल जाएंगे और बॉडी में बहुत सारी जगह पर, हमारे ब्लड में, हमारे फैट में वगैरह जगह जगह पर, लीवर में वो स्टोर हो जाते हैं। और जब ज़रूरत पड़ती है तो वहाँ पर क्या होते रहते हैं, वो यूज होते रहते हैं। ठीक है, तो ह्यूमंस हो गए या एनिमल्स हो गए, वो सब अपने ग्लूकोज को स्टोर करते हैं। मीन्स जो ग्लूकोज है वो ग्लाइकोजन की फॉर्म में स्टोर रहता है बॉडी में।
ठीक है। और it is a type of complex carbohydrate का ही एक फॉर्म होता है जो हमारे मसल्स और लीवर में क्या होता है, ये स्टोर होता है, ठीक है। और जब ज़रूरत पड़ती है तो यही ग्लाइकोजन किस में कन्वर्ट हो जाता है, ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है और हमारी बॉडी को क्या मिल जाती है, एनर्जी। मतलब ऐसे मान लिए कि ये खाना, ठीक है, खाने से हमारा, हमने क्या ग्लाइकोजन की फॉर्म में ये स्टोर हो गया और ज़रूरत पड़ी तो उसका फिर क्या बन गया, ग्लूकोज बन गया और हमारी बॉडी को एनर्जी मिल गई, ठीक है। चलिए माल्टोज को जान लेते हैं। माल्टोज या इसको माल्ट शुगर भी कह देते हैं, ये डाइसैकेराइड शुगर होता है या ग्लूकोज होता है जिसको हम कहते हैं, ठीक है। ये इसका फॉर्मूला है, हो सकता है फॉर्मूला पूछ ले, कई बार पूछता रहता है, ठीक है। ये जान लीजिए, in the digestion of starch में जो माल्टोज है वो एक एसेंशियल इंटरमीडिएट है। मीन्स जब स्टार्च जो होता है, जब उसको हम डाइजेस्ट करते हैं तो उसके एक बीच की फॉर्म होती है क्या, माल्टोज। मैं आपको बहुत ज़्यादा केमिस्ट्री में नहीं ले जाना चाह रहा, तो बेसिक सा समझ लीजिए कि जो माल्टोज है वो भी हमारे भोजन को जब डाइजेस्ट होता है उसी के बीच की एक क्या है, ये फॉर्म है। फिर आते हैं ग्लूकोज पर, इसका फॉर्मूला बहुत बार पूछा गया है, C six H twelve O O six, ठीक है। तो ये जो सिंपल शुगर होती है, सिंपल शुगर, ठीक है, इसीलिए जब आप बाजार से ला करके ग्लूकोज पीते हो तो आपको तुरंत कैसा लगता है, एनर्जी मिल जाती है, ठीक है। आपको डाइजेस्ट तो कुछ करना नहीं पड़ता, सीधा ब्लड में पहुंच जाता है, इसीलिए आपको क्या मिल जाती है, एनर्जी। लेकिन वहीं पर आप रोटी खाएंगे तो रोटी को डाइजेस्ट होने में, उसमें से शुगर बनने में, निकलने में समय मिलेगा तो एनर्जी नहीं मिलती। लेकिन ग्लूकोज आप लाओ, एक गिलास में दो चम्मच डाल करके पियो, तुरंत एनर्जी मिलेगी, ठीक है। सीधा मीन्स डाइजेशन का झंझट खत्म, सीधा पी जाओ। तो ये जो एनर्जी ड्रिंक आती हैं, जैसे स्टिंग आ रही है, रेड बुल आ रही है, वो क्या है, ग्लूकोज की फॉर्म में है और उसमें ऐसी का ऐसी कई सारी चीज़ें और भी हैं जिनसे तुरंत एनर्जी मिल जाती है। अब आते हैं स्टार्च के बारे में जान लेते हैं। ये भी एक टाइप का हाई कार्बोहाइड्रेट होता है और प्लांट्स में होता है ये, और, और इस प्लांट्स का जो स्टार्च होता है उसी को हम लोग यूज भी करते हैं इन द स्टोर ग्लूकोज. तो ग्लूकोज को स्टोर जो है, ग्लूकोज को स्टोर करने के लिए हम स्टार्च का भी हमारी बॉडी में यूज होता है। तो आप ऐसे मान लीजिए कि जो स्टार्च हो गया, ग्लूकोज हो गया, माल्टोज हो गया, ठीक है, या ग्लाइकोजन हो गया, जो हमारा फूड डाइजेस्ट होता है, पचता है, पाचन जिसको हम कहते हैं पाचन प्रक्रिया, उसी के बीच की स्टेजेस हैं और उन्हीं में से फूड में से बहुत सारी चीज़ें अलग-अलग हो जाती हैं, कुछ चीज़ें मिक्स हो जाती हैं, तो उन्हीं में से इनका सबका क्या है, अपना अपना रोल प्ले होता है। अब आप, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप एक तो इसका फॉर्मूला रट लीजिए और एक ग्लूकोज का फॉर्मूला रट लीजिए, ठीक है। तो यहाँ से कई बार क्वेश्चंस बनते हैं। आज के लिए दोस्तों इतना ही, नेक्स्ट क्लास में हम फिर से मिलते हैं। तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पसंद आए तो लाइक कीजिए, ना पसंद आए तो डिसलाइक कीजिए, लेकिन कारण भी बता दीजिए कि यह कमेंट में कि आपका हमको ये वाली क्लास इसलिए पसंद नहीं आई। और ये स्पेशल सीरीज आपकी SSC CGL को लेकर के हम, हम चला रहे हैं, ठीक है, और यहाँ से आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। तो आइए दोस्तों इसको फिनिश करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।